नमस्कार दोस्तों, प्रधानमंत्री मोदी की आक्रामक विदेश नीति की चर्चाएं सात समंदर पार अमेरिका में ही नहीं हैं और इस आक्रामक कूटनीति का असर केवल यूनाइटेड नेशन की आम सभा में और अलग-अलग सत्रों में ही दिखाई नहीं दे रहा है, बल्कि अपने देश के भीतर भी उसका असर कई रूप में, कई पार्टियों पर और कई नेताओं पर भी दिखाई देना शुरू हो गया है। आपको याद होगा, ह्यूस्टन में राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के साथ जब मोदी मंच पर पहुंचे और वहां मौजूद पचास हज़ार से ज़्यादा भारतीयों की विशाल भीड़ ने उनका करतल ध्वनि से स्वागत किया। उसके बाद से वहां मौजूद अमेरिकी सीनेटर खुद राष्ट्रपति ट्रंप हतप्रभ थे, आश्चर्यचकित थे कि उनके अपने देश में भी नरेंद्र मोदी इतने लोकप्रिय हो सकते हैं या आने वाले चुनाव पर किसी भी रूप में किसी भी तरह का कोई असर डाल सकते हैं। और यही वो तथ्य थे जिसकी वजह से डोनाल्ड ट्रंप वहाँ लगातार मोदी को, उनके भाषणों को महत्व दे रहे हैं। जब क्लाइमेट चेंज पर मोदी का भाषण था तो विशेष रूप से राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप उनका भाषण सुनने के लिए पहुंचे। अमेरिका के मीडिया में इस घटना को बहुत दिलचस्पी के साथ देखा जा रहा है कि डोनाल्ड ट्रंप किस तरीके से मोदी के कायल हो गए हैं। न केवल ह्यूस्टन की इतनी बड़ी जनसभा में जिस तरह से उन्होंने अपना भाषण दिया, बल्कि कश्मीर का मुद्दा उठाया, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ उन्होंने अपना भाषण फोकस करते हुए कहा कि अब समय आ गया है जब आतंकवाद और आतंकवाद को प्रश्रय देने वाले देशों के ख़िलाफ़ कठोर से कठोर और निर्णायक कार्रवाई की जाए। अमेरिका में आपने मोदी के प्रभाव का, असर का नज़ारा देखा होगा जब पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ट्रंप से मिलने के लिए पहुंचे और वहां मौजूद पाकिस्तानी पत्रकारों ने जब कश्मीर को लेकर के कुछ सवाल किए तो ट्रंप उन पर एक तरीके से झल्ला पड़े और उन्होंने इमरान खान से ये पूछ कर के उनको असहज कर दिया कि आप इस तरह के पत्रकार कहाँ से लेकर आते हैं। उनसे एक पत्रकार ने पूछ लिया था कि कश्मीर में पिछले डेढ़ महीने से कर्फ्यू है, वहाँ पर खाने पीने की चीज़ें नहीं हैं, इंटरनेट नहीं है और इसी पर डोनाल्ड ट्रंप बिफर पड़े, क्योंकि उनको पता है कि कश्मीर में लैंडलाइन फ़ोन खुल चुकी हैं, जनजीवन सामान्य हो गया है और कुछ ही थाना क्षेत्रों में कुछ पाबंदियां हैं, वो भी 144 की, कर्फ्यू कहीं भी नहीं है। तो जो प्रोपेगेंडा था कश्मीर को लेकर के पाकिस्तान का, उसके बारे में चूँकि वो अवगत हो चुके हैं और उन्होंने ह्यूस्टन के स्टेडियम में भारतीयों का रेस्पॉन्स देखा है, जब प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि हमने 70 साल से जो एक विकास में बाधक बनी हुई थी 370 उसको हटा दिया है, तो पूरे स्टेडियम में देर तक तालियों की गड़गड़ाहट खुद ट्रंप ने वहाँ बैठे हुए सुनी थी। और उन्होंने इमरान खान से ये कहा भी, मीडिया से भी कहा, जो पाकिस्तान के मीडिया वहाँ मौजूद थे, कि उन्होंने इस मसले पर और आतंकवाद पर प्रधानमंत्री मोदी का आक्रामक रुख देखा है, भाषण सुना है और उस पर लोगों का रेस्पॉन्स भी देखा है। जहाँ तक भारत के भीतर मोदी की आक्रामक विदेश नीति के असर का सवाल है, सबसे पहला बयान तो पूर्व मंत्री आनंद शर्मा की तरफ से आया और उन्होंने मोदी को इसके लिए क्रिटिसाइज़ किया कि उन्होंने अपने भाषण में अब की बार ट्रंप सरकार कह कर के जो तय मानदंड हैं, जो परंपराएं हैं विदेश नीति की, उनका उल्लंघन किया है। इसके बाद दूसरा बयान जयराम रमेश का आया। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने पंडित नेहरू का और गांधी का उल्लेख नहीं किया अपने भाषण में, जिसकी उनसे अपेक्षा थी। तीसरा जो बयान आया है वो कांग्रेस के एक और सीनियर नेता का आया है, मिलिंद देवड़ा का। उन्होंने मोदी की खुल करके तारीफ़ की है और ह्यूस्टन के स्टेडियम में उन्होंने जो भाषण दिया है उसकी प्रशंसा करते हुए मिलिंद देवड़ा ने अपने पिता को भी याद किया और उन्होंने कहा कि उनके पिता हमेशा ये चाहते रहे कि अमेरिका के साथ भारत की नज़दीकियां और बढ़ें, समझबूझ और बढ़े और ये दोनों महान लोकतंत्र एक दूसरे के करीब आएँ। और मज़ेदार बात यह है कि प्रधानमंत्री मोदी ने भी मिलिंद देवड़ा के इस ट्वीट का जवाब दिया है। उन्होंने उनके पिता मुरली देवड़ा को याद करते हुए उनको अपना मित्र बताया और ये कहा कि अमेरिका के साथ भारत की नज़दीकियों के लिए उन्होंने जो प्रयास किए, मैं उसकी सराहना करता हूँ और उनको याद करता हूँ। और ये पहला मौका नहीं है जब मिलिंद देवड़ा ने इस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी की या भारतीय जनता पार्टी की, केंद्र सरकार की इस तरीके से इन शब्दों में प्रशंसा की है।
जब जम्मू कश्मीर से 370 को लिफ्ट किया गया, पैंतीस ए को हटाया गया, उस समय भी मिलिंद देवड़ा, ज्योतिरादित्य सिंधिया, सचिन पायलट, डॉक्टर करण सिंह, जनार्दन द्विवेदी, भूपेंद्र सिंह हुड्डा, उनके पुत्र दीपेंद्र हुड्डा, ज्योति मिर्धा, ये सब ऐसे चेहरे थे कांग्रेस के जिन्होंने 370 हटाए जाने के कांग्रेस के विरोध का खुला विरोध किया था और ये कहा था कि पार्टी को देश की जन भावनाओं के अनुरूप बिहेव करना चाहिए। यानी मोदी सरकार ने जम्मू कश्मीर से 370 जो हटाई है उसका स्वागत किया जाना चाहिए था, ना कि विरोध किया जाना चाहिए था। और इस मामले में चाहे गुलाम नबी आज़ाद हों, चाहे कपिल सिब्बल हों, चाहे मनीष तिवारी हों, दिग्विजय सिंह हों, या जो अब तिहाड़ जेल में बंद हैं पी चिदम्बरम, उन लोगों ने लोकसभा में और राज्यसभा में मोदी सरकार की आलोचना की थी और इसको, इस कदम को बहुत घातक बताया था। लेकिन कांग्रेस के कई नेताओं ने ये कहा कि जन भावनाएँ वहाँ से 370 हटाने के पक्ष में रही हैं और कांग्रेस को इसका स्वागत करना चाहिए था। एक और कांग्रेस के नेता हैं शशि थरूर। आमतौर पर अलग-अलग मुद्दों पर वो मोदी सरकार की आलोचना करते हैं, लेकिन उन्होंने एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि जब प्रधानमंत्री मोदी विदेश यात्राओं पर होते हैं उस समय उनकी आलोचना नहीं की जानी चाहिए। उस समय वो पूरे देश का प्रतिनिधित्व कर रहे होते हैं, पूरे देश के प्रधानमंत्री के तौर पर द्विपक्षीय अंतर्राष्ट्रीय मसलों पर बातचीत कर रहे होते हैं, लेकिन जब वो देश में होते हैं तब हम उनसे सवाल कर सकते हैं। तो कांग्रेस के भीतर जिस तरीके से प्रधानमंत्री मोदी की आक्रामक विदेश नीति को लेकर के अंतर्विरोध दिखाई दे रहे हैं, इनके क्या अर्थ निकाले जाएं और इसके आफ्टर इफ़ेक्ट्स क्या होंगे और इसके आफ्टर इफ़ेक्ट क्या होंगे, ये ज़रा गौर करने की ज़रूरत है। जहाँ तक मेरा अपना अनुभव है और जो आकलन है वो ये बताता है कि जिस तरह की स्थितियाँ परिस्थितियाँ कांग्रेस के भीतर पैदा हो रही हैं और जिस तरीके से राष्ट्रीय हितों की कीमत पर पार्टी के कुछ नेता उस समय प्रधानमंत्री मोदी की आलोचना करने से बाज नहीं आ रहे हैं जब वो विदेशी भूमि पर होते हैं और देश का गौरव बढ़ा रहे होते हैं, उससे पार्टी के भीतर एक ज़बरदस्त रस्साकसी का दौर चल रहा है और कहीं ना कहीं एक कन्फ्यूजन की स्थिति है। जिस तरह के अंतर्विरोध बयानों में दिखाई देते हैं, कुछ नेता कांग्रेस के प्रधानमंत्री की सराहना करते हैं, कुछ उनकी आलोचना करने के लिए बहाने ढूंढते रहते हैं। ये स्थिति कांग्रेस के लिए कोई बहुत अच्छी नहीं है और इससे पार्टी की छवि तो ख़राब हो ही रही है। इससे ये भी मैसेज जा रहा है कि पार्टी के भीतर ही, कांग्रेस के भीतर ही कई लोग मोदी के प्रति सॉफ्ट कॉर्नर रखते हैं और किसी को आश्चर्य नहीं होना चाहिए कि निकट भविष्य में यदि मिलिंद देवड़ा जैसे नौजवान नेता कांग्रेस को टाटा बाय बाय कह करके भारतीय जनता पार्टी का रुख कर लें। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल, इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें और वीडियो शेयर करें। अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी कर लें और जो साथ में बेल आइकॉन है उसको दबा दें ताकि भविष्य में आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन समय से आपको मिलते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।